हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ bestoutofwaste से मैंने कुछ यहाँ पर ये फ्लावर पॉट्स बनाए हैं जिनके अंदर मैंने पेड़ पौधे लगाए हैं। और स्कूलों में बच्चों को इस तरीके का प्रोजेक्ट दिया जाता है, bestoutofwaste के कॉम्पिटिशन्स भी होते हैं। तो जो जो सामान मेरे पास वेस्टेड पड़ा था उससे मैंने बहुत ही यूज़फुल ये प्लांट लगाने के मैंने पॉट्स बनाए हैं, flowervase बनाए हैं जो बहुत ही खूबसूरत भी लग रहे हैं। और इसमें मुझे पौधे लगाने के लिए मेरे को flowervase भी मिल गया है। तो मैं आप लोगों से भी यही कहूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएं और साल में एक पेड़ अगर हर इंसान लगाए तो हमारी एनवायरनमेंट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। आप हर बार अपने बर्थडे पर, अपने बच्चे के बर्थडे पर अगर आप एक पौधा लगाएंगे, एक पेड़ लगाएंगे और उसको बड़ा भी कर लेंगे पानी दे देकर, उसकी देखभाल करके, तो वो हमारे बहुत ही काम आएगा। तो मैं सभी से मेरा इसमें ये एक सबसे रिक्वेस्ट है कि आप एनवायरनमेंट को बचाइए और ज़्यादा से ज़्यादा plants लगाइए। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ कि मैंने इसको किस तरीके से बनाया है। ये मैंने यहाँ पे सुतली ली है, सुतली मार्केट में आसानी से मिल जाती है। मेरे पास ये बहुत पहले का सुतली का एक बंडल रखा हुआ था। ये सामान को बांधने के काम में आती है, ठीक है। तो मैं ये सुतली को मैंने तीन जो तीन हिस्से इसके कर लिए हैं। अपने बालों की चोटी गूंथते हैं उस तरीके से ये तीनों पार्ट्स को चोटी की तरह गूंद लिया है। ऊपर से आप किसी एक चीज़ से पकड़ लीजिए इसको और नीचे तक चोटी की तरह इसको गूंद लीजिए। तो इस तरीके से मैंने ये पूरी दो तीन तरीके की डोरी तैयार कर ली है। देखिए इस तरीके से चोटी गूंद देने पर ये सुतली से बन जाती है बहुत आसानी से। और एक तरह की और बनाई है, वो भी मैं आपको आगे बताती हूँ। अब ये मेरे पास पड़ा था आइसक्रीम का डिब्बा। अब प्लास्टिक है तो प्लास्टिक जो है हमारा एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएगी, तो हम इसी प्लास्टिक का reuse कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको चाकू से पहले इसको काटा, फिर कैंची से काट लिया। तो जितना भी ऊपर का ये दिया हुआ था इस तरीके का पार्ट, इसको काट कर मैंने इसको प्लेन कर लिया। देखिए इसको मैंने कट कर दिया।
ये पूरा कट करके निकाल दिया है और जो ये बचा है, इसको भी मैं अभी वेस्ट नहीं करूँगी। इसको हम इसके अंदर लगाएँगे, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा फेविकोल लगा करके इस पूरे को मैं सुतली से कवर कर दूँगी। मैंने सुतली की दो डोरियाँ ले ली हैं एक साथ ताकि जल्दी से कवर हो जाए। अगर हम सिंगल से करेंगे तो हमें बहुत टाइम लगेगा। तो मैंने डबल कर लिया है डोरी को और हम डबल डबल डोरी इसके ऊपर चिपकाते चले जाएँगे। थोड़ा थोड़ा फेविकोल लगाते जाएँगे और फिर इसको चिपकाते चले जाएँगे। तो ये देखिए, इस तरीके से आप इसको धीरे धीरे शुरू में आपको धीरे लगेगा, उसके बाद आपकी स्पीड बन जाती है करते करते और फिर ये बहुत तेज़ी से होने लगता है। ठीक है? तो आप इसी तरीके से पूरे पर सर्कुलर में इसको घुमाते घुमाते पूरे इसके ऊपर मैंने डब्बे के ऊपर थोड़ा थोड़ा फेविकोल लगा करके इसको मैंने कवर कर लिया है। ये देखिए पूरा इस तरीके से हो गया ये, ठीक। अभी जो ये ऊपर का पार्ट है, इसको मैंने ये जो डोरी बनाई है, इस डोरी को चिपका करके बॉर्डर जैसे चिपका करके यहाँ पर इसको मैंने कवर कर दिया है। तो बाहर से कहीं से भी नहीं दिख रहा है कि ये एक हमने प्लास्टिक के किसी आइसक्रीम के डिब्बे से बनाया है। ये देखिए, फेविकॉल से आसानी से चिपकती चली जाती है, सुतली कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप ग्लू गन से भी चिपका सकते हैं। ये देखिए, पूरा चिपक गया है। ठीक, ये रेडी हो गया है। अब यहाँ पर मैंने एक डिज़ाइन देने के लिए इस तरीके से डोरी को वी शेप में यहाँ पे लगा दिया है। ये जो डोरी बची है इसके ऊपर एक तरफ से आप गांठ बांध लीजिए और फिर डबल डोरी करके इसके चारों तरफ लपेट लीजिए। ये भी कवर हो जाएगा, दिखाई नहीं देगा कि ये जो है इसके नीचे क्या चीज़ है, वो कुछ नहीं दिखाई देगी। एक्चुअली ये मैं इस फ्लावर पॉट में लगाऊंगी ना, तो जब हमारे इसमें लगे हुए पौधे बड़े होंगे, जैसे कोई बेल वाले पौधे होते हैं, तो वो जब लिपटने के लिए जगह मांगते हैं किसी चीज़ से सपोर्ट के लिए, उनको हम बीच में कभी डंडा खड़ा करते हैं, उसके कभी कुछ लगाते हैं, तो ये हमें बहुत काम आएगा। अच्छा देखिए, अभी मैं दूसरी डोरी बना रही हूँ। ये डोरी इस तरीके से बना रही हूँ जैसे हम स्वेटर बुनने के लिए फंदे डालते हैं ना सिलाई में अपनी, तो उस तरीके से मैं इसको बना रही हूँ। आप देख लीजिए, एक फंदा बनाया, इसके अंदर से आप नीचे से डोरी पकड़ के निकालेंगे, फिर निकालेंगे। हर बार ऐसी पकड़ पकड़ के आपको इसको खींचना है। जब हमारा ये फंदा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो हम इसे फिर से छोटा कर देंगे। ठीक है? तो इसी तरीके से हम इसको पूरी डोरी और बना लेंगे। तो दोनों में से जो भी आपको इजी लगे डोरी या जिसका जहाँ पे यूज़ सही समझ में आए, आप उस तरीके की डोरियाँ लगा सकते हैं। आपके पास और भी कुछ सामान पड़ा हो डेकोरेशन का तो आप इसमें मोती के साथ पिरो करके बना सकते हैं। मोतियों की माला पिरो करके बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके के ये हमारे पॉट तैयार हो गए। अब मैं आपको इसमें बताती हूँ कि इसमें हम पौधा कैसे लगाते हैं। डिब्बे के नीचे आप छेद कर लीजिए और ये मेरे पास वेस्टेड दिए पड़े हुए हैं कुछ दिवाली के। तो इनसे मैंने नीचे के जितने छेद हैं उन्हें कवर कर दिया है। ये मेरे पास टी बैग पड़ा हुआ है चाय का, जो चाय हमने यूज़ कर चुके हैं डिप डिप करके। तो इसकी जो पत्ती बची है वो हम इसमें डाल देते हैं, ये खाद का काम करेगी। इससे पौधे बहुत अच्छे हो जाते हैं। जब भी आपके पास टी बैग्स आप यूज़ करते हैं ना चाय में तो आप इन टी बैग्स को रख लीजिए। तो टी बैग जब सूख जाएगा ना तो आप इसको अपने पेड़ पौधों की मिट्टी में मिला दीजिए। तो बहुत अच्छा हो जाता है इससे पौधा। यहाँ पे मैंने स्नेक प्लांट लगा दिया है इसमें। ये एयर प्यूरीफायर प्लांट होता है, बहुत अच्छा होता है, आप इसको लगाएँ। अब देखिए मैं दूसरा बॉक्स बना रही हूँ। ये मेरे पास एक जूट का बैग पड़ा हुआ था। ठीक है, जूट का बैग मेरा ख़राब हो गया, अंदर से सारी पन्नी इसकी सब छुट गई थी। तो मैंने उसी बैग में से काट करके ये जूट का पीस निकाल लिया है। ये लैस इसी में लगी हुई थी पहले से ही, जूट के बैग में पहले से ही लैस लगी हुई थी। तो मैंने इसको देखिए कवर कर दिया इससे। ठीक है तो जूट का कपड़ा आप ले सकते हैं अगर आपके पास कोई ऐसा बैग नहीं है तो। और अब ये सुतली जो डोरी है, इससे हम ये बाहर का बचा हुआ जो स्पेस है, इसको कवर कर रहे हैं। जिस तरीके का आपका बॉक्स हो, आपके पास जो कोई भी डिब्बा हो जिसको आपको सजाना हो, उसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा उसको कर सकते हैं। मैंने, मेरे पास ये ग्लूकॉन डी का डिब्बा था जिसमें मैंने ये पौधा लगाया है। और जो ये डोरी बना करके रखी है, इसको मैंने बाकी की साइड्स पे चिपका दिया है। देखिए, पूरा कवर हो गया है, अब कुछ भी नहीं दिख रहा कहीं से, कोई हमें डिब्बा नहीं दिखाई दे रहा कि भाई ये किस चीज़ का डिब्बा है और कितना प्यारा फ्लावर पॉट बना है। इसको डेकोरेट करने के लिए देखिए मैंने बीच में एक बटन लगाया है। मेरे पास जो ये बटन है ना, ये मेरे पास स्टिकर्स हैं बटन के।
मुझे मार्केट में जब कभी भी कोई बहुत अच्छी सी चीज़ मिलती है तो मैं उसको ले लेती हूँ और वो कभी ना कभी अच्छे यूज़ में आ ही जाती है। तो आज मेरे यूज़ में आ गई। लेकिन अगर आपके पास ऐसे बटन वाले स्टिकर नहीं हो तो आप सचमुच का बटन चिपका दीजिए। ठीक है? कोई शर्ट पुरानी वगैरह हो हो जाती हैं, फट जाती हैं तो उनके बटन निकाल लीजिए। ठीक? और उनके बटन लगा दीजिए। तो देखिए मेरे पास तो ये स्टिकर का एक पूरा पत्ता है। ये सारे स्टिकर मैंने यहाँ पे चिपका दिए और एक अच्छा सा ऐसे डिज़ाइन बना दिया है। ठीक? अच्छा जूट का ये देखिए एक टुकड़ा बचा है मेरे पास। इससे अब मैं पत्तियाँ बना रही हूँ। आप पत्ती बनाइए इससे, कटिंग कर दीजिए। ये देखिए, इस तरीके से मैंने इसको कटिंग कर दी है। दो पत्तियाँ हो गई हैं, दो पत्तियों को मैंने ऐसे चिपका दिया है और पत्तियों की साइड में फेविकोल लगा करके मैंने ये सुतली से इसको चिपका दिया है। आप कोई और डोरी भी चिपका सकते हैं और आप इस सुतली को कलर करके भी चिपका सकते हैं। ठीक है? So there are so many ideas जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। ये तो मैंने बहुत जल्दी में बनाए हैं। आप और मेहनत करना चाहें तो और मेहनत कर सकते हैं। ये ग्रीन जो कलर का ये मेरे पास जूट है, ये भी उसी बैग में से ही बचा हुआ पार्ट है। ठीक है, जूट के बैग में ही लगा हुआ था ये। तो इसकी भी मैंने दो पत्तियाँ बना दी हैं और इस तरीके से स्टिकर वाले मैंने बटन लगा करके देखिए, ये मैंने पॉट्स बना दिए हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप प्लास्टिक को reuse करिए, उसको फेंकिए मत, क्योंकि वो उससे हमारा एनवायरनमेंट बहुत ख़राब हो जाता है। और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे आप लगाइए, एनवायरनमेंट को साफ़ रखिए।